Hello students, welcome to the Meritorious YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एमपी बोर्ड में बोर्ड वाले बच्चों की जो कॉपी चेकिंग है वो किस तरह से होती है, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। एक टॉपर स्टूडेंट है, उसकी कॉपी मैंने यहाँ पर ली है एग्जाम्पल के तौर पर, जिस बच्चे को सत्तर में से सत्तर मार्क्स आए हैं। तो सत्तर में से सत्तर मार्क्स कैसे उसे आए हैं, जाहिर सी बात है पहली बात तो यह है कि पहला पूरा पेपर उसने अटेंड किया होगा, और दूसरी कुछ बातें हैं जो छोटी-छोटी बातों का ध्यान उसने रखा, तो वो आप एग्ज़ाम में उन बातों का ध्यान रख कर मैक्सिमम मार्क्स अचीव कर सकते हैं। जितना भी आप लिख कर के आए हैं उसमें से एक भी मार्क्स ना आपका कटे, एक मार्क भी आपका ना कटे, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। तो मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं, पॉइंट वाइज मैं आप लोगों को बताऊंगा, और अपने सामने ये पेपर भी है दो हज़ार बाईस का, दो हज़ार बाईस का जो पेपर है उसके बेसिस पर हम इस बच्चे की कॉपी को क्या करेंगे, चेक करेंगे। तो एक स्टूडेंट है, इसको सत्तर में से सत्तर पूरे मार्क्स आए हैं, ठीक है। वो कहाँ पर लिखे हुए हैं, हालांकि जो है बोर्ड वाले मार्क्स छुपा देते हैं, ये पूरा के पूरा यहाँ पर स्टिकर लगाया हुआ है, ठीक है, और जहाँ जहाँ मार्किंग होती है वहाँ वहाँ सब जगह स्टिकर लगा हुआ है। तो वो सारी बातें अपन करेंगे। तो सबसे पहला जो मेरे को आ, लगता है, है ना, और बच्चों को डाउट भी रहता है, अगर टेंथ के बच्चे भी देख रहे होंगे तो पहली बार बोर्ड देंगे वो, तो पहली बार जब बोर्ड वो देंगे तो बोर्ड एग्जाम में उनको जो है किन बातों का ध्यान रखना है वो भी आप लोगों को पता लग जाएगा। कई बार जो है, पहली चीज़ तो मैं आप लोगों को बता दूं, कई बार स्कूलों के अंदर ये बताया जाता है कि, है ना, बहुत से स्कूलों में, मेरे को मालूम है कि मतलब सारे स्कूल्स में तो नहीं, लेकिन कुछ स्कूलों में ये बताया जाता है कि आपको क्वेश्चन भी लिखना है, है ना। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ज़रूरी नहीं है कि आप क्वेश्चन लिखें, डायरेक्ट आंसर आप लिखेंगे अगर, है ना, तो कोई मार्क्स आप लोगों का, कोई एक सिंगल मार्क आप लोगों का नहीं कटेगा, जो कि यहाँ पर आपको पता चल रहा है। जैसे यहाँ पर चूज़ द करेक्ट ऑप्शन है सबसे पहला, तो इस बच्चे ने जो है चूज़ द करेक्ट ऑप्शन के सिर्फ नंबर सही डालकर, है ना, नंबर सही डालना बहुत ज़रूरी है, नंबर सही डालकर ये चूज़ द करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है, प्रश्न नंबर एक है, उसके चूज़ द करेक्ट है, जिसमें से जो है <clears throat> यहाँ पर इस जो नंबरिंग करी हुई है दो हज़ार बाईस के पेपर में, वो A B C D E करके नंबरिंग की हुई है, और ऑप्शन जो दिए हुए हैं वन टू थ्री फोर, मतलब रोमन न्यूमरल के अंदर ऑप्शन दिए हुए हैं। तो जो नंबरिंग जिस भी हिसाब से सीक्वेंसिंग की हुई है, जैसे ए बी सी डी करके सीक्वेंसिंग की हुई है, तो हमें भी ए बी सी डी करके सीक्वेंसिंग डालनी है। हम हमारी मर्जी से नंबर वन नंबर टू इस तरह से नहीं डाल सकते। अगर ये बच्चा जो है इस तरह से लिखता कि चूज़ द करेक्ट के पहले का आंसर ये है, तो ये पहला नहीं माना जाता, जबकि इसको नंबरिंग जो, जो उस हिसाब से यहाँ पर ए बी सी डी की हुई है, उसी हिसाब से नंबरिंग के हिसाब से इसको काम करना।
पढ़ा और करना चाहिए, ठीक है। और क्लियर कर लेता हूँ थोड़ा मैं। और दूसरी बात आपको पता लग ही रही है कि यहाँ पर इसने बिल्कुल सेंटर में है ना, मैं हर एक बच्चे टॉपर की मैंने कॉपी देखी है, उसमें 90% स्टूडेंट का मैंने यही देखा है कि जिस भी सवाल का वो जवाब दे रहे हैं तो उसका क्वेश्चन नंबर बिल्कुल सेंटर में होता है, ताकि जो है पढ़ने वाले को बिल्कुल क्लियर रहे कि कहाँ से कोई क्वेश्चन का आंसर ख़त्म हुआ है और कहाँ से दूसरा क्वेश्चन का आंसर उसका अगला जो है शुरू हुआ है। तो इस बच्चे ने, जाहिर सी बात है, मैं क्वेश्चन तो बताने वाला नहीं हूँ, ठीक है, उस क्वेश्चन के सारे सही आंसर दिए हैं, तो सारे करेक्ट लगे हुए हैं। और ऐसा भी कुछ नहीं है कि हमें लाइन नहीं छोड़ना है या लाइन छोड़ना ही है। तो इस बच्चे को लगा कि मैं जो है लाइन छोड़कर लिखूंगा तो खूबसूरत दिखेगा, तो इस बच्चे ने जो है लाइन छोड़कर यहाँ पर आंसर दिए हुए हैं, एक एक लाइन छोड़कर, जिसकी वजह से ये बहुत ही अच्छी सुंदर सी खूबसूरत सी राइटिंग इसकी नज़र आ रही है। उसी तरह से जो है जब एक आंसर ख़त्म हो चुका है इस बच्चे का, तो इस स्टूडेंट ने जो है एक लाइन खींची है प्रॉपर, ताकि जो है बिल्कुल क्लियर हो जाए कि यहाँ से मेरा एक आंसर ख़त्म हो चुका है। और दूसरी हैरानी वाली बात मेरे को यहाँ पर दिखी कि इसने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू शुरू किया है, फिल इन the blanks लिखा है, नीचे चार पांच लाइन बची हुई थी, वहाँ पर इसने जो है आंसर को अटेंड नहीं किया है, जबकि किया जा सकता था, एक दो आंसर लिखे जा सकते थे। लेकिन इन चीज़ों से मार्क्स कटने का कोई संबंध नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि इससे मार्क्स कटेंगे आपके या फिर कुछ होगा। तो उसे लगा कि नहीं, मैं फिल इन the blanks के एक साथ पूरे आंसर यहाँ नहीं लिख सकता, इतनी जगह नहीं है, दो से तीन लिख सकता हूँ। तो अगर आप चाहें चाहें तो यहाँ लिख भी सकते हैं और अगर चाहें तो इसे छोड़ भी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगले पेज से इस बच्चे ने जो है आंसर्स लिखे हैं, आप देख सकते हैं। अगले पेज से जो है इस बच्चे ने यहाँ पर क्या लिखे हैं, आंसर लिखे हैं, और वही डायरेक्ट आंसर्स लिखे हैं सारे के सारे। आप देख सकते हैं डायरेक्ट आंसर लिखे हुए हैं, पहले का डायरेक्ट लिखा हुआ है। अब यहाँ पर जो आंसर नंबर ये सब जगह टू टू कर रखा है ना इसने, ठीक है, ये टू टू का मतलब ये है कि क्वेश्चन नंबर टू का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, क्योंकि यहाँ पर फिल इन the blanks में सीक्वेंसिंग एमपी बोर्ड के पेपर में रोमन न्यूमरल में दी हुई थी, जैसा कि अभी अपने चूज द करेक्ट देखे उसमें एबीसीडी में दी हुई थी। यहाँ पर जो है सीक्वेंसिंग इन्होंने one two three first second third में दी हुई है, और जो क्वेश्चन नंबर है ये वो क्वेश्चन नंबर टू है। तो इनने आंसर नंबर टू सब जगह डाला है, और उस सेकंड का कौन सा है ये, सेकंड का जो है first second third fourth fifth six seven, सात आए थे, तो सातों के सातों इसने डाले हैं यहाँ पर, ठीक है। अगेन राइटिंग कितनी सुंदर है, एक एक जो है मतलब लाइन छोड़कर इस बच्चे ने लिखा है। तो इन बातों का भी अपने को ध्यान में रखना, ध्यान रखना है कि एक एक जो है अपने को छोड़कर लिखना है। उसके बाद जो है <clears throat> मैं बच्चों को बताता ही हूँ, पहले भी मैं टिप्स देता था, अब भी देता हूँ, ठीक है, एग्जाम से पहले कि एग्जामिनेशन कैसे अटेंड करना, उसमें सबसे बेहतरीन टिप, सबसे ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट जिन जिस टिप पर मैं जोर देता हूँ वो ये है कि बच्चों जब भी क्वेश्चन ख़त्म हो रहा है उसके बाद आप दो लाइन या तीन लाइन या दो लाइन कम से कम आप छोड़िए, ताकि पता लगे कि कहाँ से क्वेश्चन खत्म हुआ है, कहाँ से दूसरा शुरू हुआ है, ठीक है। तो बिल्कुल एकदम सेपरेशन है यहाँ पर। और इस बच्चे ने और भी अच्छा काम किया है, यहाँ पर एक लाइन खींच दी है ताकि अगला क्वेश्चन कहाँ शुरू हो रहा है, कहाँ से, वहाँ से पता लग जाए। अब यहाँ पर भी जो है इसके मैच द कॉलम जो हैं, क्योंकि एमपी बोर्ड ने 2022 में जो मैच द कॉलम्स दिए थे वो कितने मैच द कॉलम है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वन सेकेंड, देखो एक बार, यहाँ पर मैच द कॉलम जो है वो सात है, सेवन मैच द कॉलम है, है ना। अब ये चाहता तो ये ये वाली जो है गैप इतनी सारी छोड़ देता और सातों के सातों नए पेज पर लिखता, लेकिन उसने भी सोचा और हमें भी सोचना चाहिए कि अगर इतनी ज़्यादा गैप बच रही है, पूरा करीब करीब आधा पेज बच रहा है, अब उसे तो हम नहीं छोड़ें, ठीक है। यहाँ पर चार आ सकते हैं मैच द कॉलम के आंसर, तो चार लिख दें। अगर एक दो तीन चार लाइन बचती है तो हो सकता है, जैसे यहाँ पर चार लाइन बच रही थी तो इस बच्चे ने छोड़ दिया उसको और नेक्स्ट पेज से शुरू कर दिया, ठीक है। तो हम ऐसा कर सकते हैं यहाँ पर। तो चार मैच द कॉलम है, और मैच द कॉलम में मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि मैच द कॉलम जो है उसके अंदर, मैच द कॉलम के अंदर डायरेक्ट आंसर हमें जो है सही आंसर लिखना है। कॉलम ए का जो सही आंसर कॉलम बी में है उसी के सामने आप लिख दें। बहुत से बच्चे नंबर डाल देते हैं, नंबरिंग कर देते हैं, उससे आपको भी कंफ्यूजन होगा और कॉपी चेकर को भी कंफ्यूजन होगा, क्योंकि कॉपी चेकर बच्चों इंसान है। कौन है? इंसान। और उसे भी जो है जितना आप फ्री माइंड रखोगे, जितना आसानी उसके लिए पैदा करोगे कॉपी चेकिंग के लिए, उतना ही जो है आप लोगों को जल, सही और जल्दी मार्क्स जो है मिलेंगे। और आप जिस हिसाब से चाहते हैं वैसे जितना आप लिखा लिखा है उसके बेसिस पर हो सकता है मूड अच्छा रहा सामने वाले का तो आपको जितने मैक्सिमम मार्क्स वो दे सकता है उतने देगा, ठीक है। तो ये चार इसके आंसर यहाँ पर लिख दिए इनने, ठीक है, और बाकी के तीन यहाँ पर लिख दिए हैं। अच्छा, यहाँ पर मार्किंग दी हुई थी तो इसलिए एमपी बोर्ड वालों ने स्टिकर चिपका दिया है यहाँ पर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं बच्चों यहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चंस की। तो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में भी जो है, जैसे नहीं सॉरी सब्जेक्टिव नहीं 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 नहीं, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर सामने आती है हमारे कि चौथा जो क्वेश्चन है वो है, बहुत ध्यान से समझना बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, इसमें बच्चे अक्सर गलती करते हैं अक्सर। चौथा जो है वो भी ऑब्जेक्टिव की श्रेणी में गिनते हैं बच्चे, जबकि मैं उसे ऑब्जेक्टिव नहीं मानता हूँ। Give answer in one sentence, तो बच्चे ये समझते हैं कि वन वर्ड में आंसर देना है हमें, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन है, how does focal length of lens depend on the power of lens, तो सिर्फ फॉर्मूला लिखा जा सकता था इसका, लेकिन यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि आपको क्या करना है, वन सेंटेंस में आंसर देना है, यानी कम से कम एक लाइन में आपका आंसर होना चाहिए, चाहे वो आधे से ज़्यादा आप पूरा क्वेश्चन में से लिखें और जो मेन जो उसका पॉइंट है, जो आंसर है वो आगे बढ़ा दें, ठीक है। जैसे पहले छोटे बच्चे थे, हम याद करते थे ना, आधा तो क्वेश्चन में से आ जाएगा, हमें दो वर्ड लिखने हैं, इस तरह से आपको यहाँ पर वन सेंटेंस में लिखना पड़ेगा। सिर्फ एक शब्द में उत्तर देने से आपके मार्क्स कट सकते हैं, क्योंकि ये साफ लिखा है वन सेंटेंस में देना है।
तो ये देखो सात वन सेंटेंस वाले क्वेश्चन है और सातों में इस बच्चे ने जो है कम से कम एक लाइन में या दो लाइन में तो आंसर दिया है। तो ये फोकल लेंथ वाला आंसर है देखो आप, ठीक है। उसका फॉर्मूला चाहता तो डायरेक्ट लिख सकता था वो, ठीक है। सेकंड का आंसर है ये, एक लाइन में लिखा है। थर्ड का, फोर्थ का तो हद ही कर दी, देखो आप चार लाइन में इसने आंसर लिखा है इस बच्चे ने। मतलब एक डेफिनेशन पूछी गई थी चौथे में, फोर्थ क्वेश्चन में क्या डेफिनेशन पूछी गई थी, what what is threshold frequency, ठीक है। हालांकि ये दो में भी आता अगर, तो भी अगर इतना बच्चा ही लिखता इतना, तो भी जो है उसको दो मार्क्स मिल सकते थे, लेकिन एक में आया और डेफिनेशन आई तो प्रॉपर डेफिनेशन लिखी गई है यहाँ पर, चाहे वो चार लाइन में आए। तो ये वन वर्ड नहीं होते हैं, वन सेंटेंस होते हैं, इस बात को ध्यान रखना है आपको, ठीक है। बाकी सारे भी इस तरह से इन्होंने वन वर्ड दिए। फिर उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, यानी ऑब्जेक्टिव खत्म हो जाते हैं, क्योंकि सत्तर मार्क्स का पेपर है, प्रैक्टिकल वाला है, फिजिक्स का पेपर है, तो पांचवें नंबर पे जो है ये ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव क्वेश्चन शुरू हो गए। अब सब्जेक्टिव क्वेश्चन में ध्यान रखना है अपने को, जैसे ये फिफ्थ क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन में लिमिटेशन ऑफ ओम्स लॉ उसने अटेंड किया है, तो और से ऊपर वाला है, तो और से ऊपर वाला है तो वहां पर सिर्फ हमें आंसर नंबर फाइव या क्वेश्चन नंबर फाइव डाल के हमारा आंसर अटेंड करना शुरू कर देना है। लेकिन अगर मेरी चॉइस ये है कि मैं ये वाला नहीं करने वाला हूँ, मुझे जो है ये वाला आंसर अच्छे से आता है या फिर ये वाला मेरी चॉइस है, ये जो है मैं करना चाहता हूँ, तो उस टाइम पे आपको ब्रैकेट में और लिखना ज़रूरी होता है, ठीक है। नंबरिंग सही होना चाहिए, अगर नंबरिंग के में आप जो है और के नीचे वाला लिख रहे हैं तो ब्रैकेट में और लिख दीजिए ताकि क्लियर हो जाए कि कौन सा क्वेश्चन है उसका आंसर अटेंड किया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो इस बच्चे ने ये लिखा है, ठीक है। लिमिटेशंस, दो लिमिटेशंस हैं, पूरे के पूरे उसने लिखे हैं। वर्ड लिमिट का भी ध्यान रखना है, जैसे अगर मैं बात करूं दो मार्क्स के क्वेश्चन में, पाँच से लेके बारह तक दो मार्क्स के क्वेश्चन, तो इसमें साफ लिखा हुआ है तीस वर्ड में, तीस शब्दों में होना चाहिए। फिजिक्स मैथमेटिक्स में इतने शब्द मायने नहीं रखते हैं, लेकिन अगर फिजिक्स में भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ रहा है, जैसे अभी लिमिटेशन वाला क्वेश्चन था, तो उसमें हमें कम से कम तीन तीस शब्द जो है वो लिखना है। तो यहाँ पर भी इस बच्चे ने इस बात का ध्यान रखा है कि करीब करीब तीस शब्द, ऐसा कोई गिनता नहीं है लेकिन अंदाज हो जाता है। जैसे मान लिया जाए इस बच, इस बच्चे ने जो है एक दो तीन चार पाँच शब्द करीब करीब एक लाइन में लिखे हैं ऑन एन एवरेज, और एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लाइन इसने लिखी है, साढ़े छः लाइन लिखी है, तो छः लाइन में जो है अगर पाँच के हिसाब से देखा जाए तो तीस वर्ड हो जाते हैं। तो उस वर्ड लिमिट का हमें वहाँ ध्यान रखना है बच्चों जहाँ पर पूरा के पूरा पेपर सब्जेक्टिव हो, ठीक है। पूरा के पूरा पेपर मतलब सॉरी थ्योरेटिकल हो, पूरा के पूरा आंसर थ्योरेटिकल हो, वहाँ पर कोई डेरिवेशन ना हो, वहाँ कोई सॉल्यूशन ना हो। अगर सॉल्यूशन होता है, इक्वेशन लिखनी पड़ती है, तो उसमें जो है वर्ड कम ज़्यादा हो सकते हैं, जैसे आगे आएगा समझाऊंगा मैं आपको।
ठीक है। तो उसी तरह से दूसरे क्वेश्चंस इसने अटेंड किए बच्चे ने, आप देख सकते हैं सारे क्वेश्चंस के का पूरा तो मैं डिटेल में बताऊंगा नहीं, सिर्फ हम अंदाज लगा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो क्या-क्या बातें हमें जो है सीखना चाहिए यहाँ से, ठीक है, जिसमें से मैंने आप लोगों को बता दिया डायरेक्ट आंसर लिखना है, उसमें तो आप लोगों को बिल्कुल भी जो है वो झिझक नहीं करना है, डायरेक्ट आप आंसर लिख सकते हैं, लेकिन उसमें सीक्वेंसिंग, सीक्वेंसिंग जो है वो हो, वो जो है सही होना चाहिए, है ना। एक लाइन की गैप छोड़ना है आपको बच्चों, छोड़ सकते हैं चाहें तो, ठीक है, एक लाइन की आप गैप छोड़ सकते हैं, जैसे इस बच्चे ने जो है ऑब्जेक्टिव्स में गैप छोड़ी है, सब्जेक्टिव आंसर्स में नहीं छोड़ी है गैप, है ना। पैराग्राफ के बाद गैप जरूर छोड़ दी, जैसे ये दो पैराग्राफ में आ रहा है आंसर, तो पहले पैराग्राफ के बाद गैप छोड़ दिए, है ना, ऐसा कर सकते हैं अपन, ठीक है। और कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता है कि ऐसा ही करना है अपने को, ठीक है। वन सेंटेंस में आपको मालूम है पूरा सब्जेक्टिव टाइप रहता है, मतलब पूरा अपने को वन सेंटेंस में आंसर देना पड़ता है, एक शब्द में आंसर दोगे तो आपको पूरे मार्क्स मिले ऐसी कोई गारंटी नहीं होती है, ठीक है। डायग्राम अगर नीडेड हो, ठीक है, सॉरी डायग्राम जो है हमें बिल्कुल ऐसा नहीं बनाना है कि वेल डेकोरेटेड ही होगा, जैसा किताब में बना है वैसा का ऐसा ही बनाना है। मैं डायग्राम के टाइम पे उस बात को बताऊंगा आपको। जैसे इस बच्चे ने डायग्रामेटिकल क्वेश्चन जो था, एक क्वेश्चन है हमारे सामने, ठीक है, अब यहाँ ही देख लीजिए आप, इस बच्चे ने जो है यहाँ पर एक सर्किट बनाया है। अब सर्किट में किताब में हम देखें तो ये इतने इतना बड़ा जो है रेजिस्टेंस रजिस्टर का जो है सिंबल नहीं होता है, एक छोटा सा मतलब बीच में हो जाता है, फिर बाकी का जो है वायर ही होता है, लेकिन इसने पूरा बना दिया। अब यहाँ उसके कोई मार्क्स नहीं कटे क्योंकि ये इतने ज़्यादा मायने नहीं रखती ये चीज़, ठीक है। एक बात तो ये। अगला यहाँ पर आप एक डायग्राम और देखो जो मैं बताना चाह रहा हूँ आपको। यहाँ पर अब ये लेंस का डायग्राम इसने प्रॉपरली अपने हाथों से बनाया है विदाउट एनी राउंडर वगैरह या कोई गोल चीज़ इस्तेमाल किए बगैर, ठीक है। प्रॉपरली सिर्फ अपने जो है डायरेक्टली हाथ से ट्रेस किया है इसको, है ना, जबकि यहाँ पर राउंडर का इस्तेमाल होता तो और ज़्यादा खूबसूरत लगता। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वेल डेकोरेटेड बहुत ज़्यादा खूबसूरत और जैसा किताब में दिखता है वैसा अपने हमें डायग्राम बनाना है, है ना। एक डायग्राम और है जहाँ मैं बात करना चाह रहा था आपसे, यहाँ पर ट्रांसफार्मर का जो डायग्राम है इस बच्चे ने बहुत ज़्यादा खूबसूरती से नहीं बनाया ये, ठीक है, ठीक है। आप ये देखो ना, ना तो यहाँ कॉइल सही से दिख रही है ना तो यहाँ दिख रही है, लेकिन सिर्फ एक पता लग गया कि कॉइल है, बात खत्म, बात खत्म हो जाती है यहाँ पर, ठीक है, ओके। तो कॉइल है पता लग चुका है, एक इस तरह से जो है यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं उसको, उसकी फ्रेम है, ये मालूम पड़ गया है, बिल्कुल जैसा किताब में बना हुआ वैसा नहीं बनाया है, तो चलता है। एक मार्क भी इसका जो है इस, इस बंदे का, इस इंसान का, इस जो है टॉपर बच्चे का नहीं कटा है, इस बात को ध्यान रखना है। नेक्स्ट अपन बात करेंगे बच्चों यहाँ पर कि अंडरलाइन, हाँ अंडरलाइन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, मतलब जो ये मैं बात है वो बता रहा हूँ आपको कि जो की की वर्ड्स होते हैं, इंपॉर्टेंट वर्ड्स, उस पर अंडरलाइन भी कर सकते हैं हम, ठीक है। जैसे कि मान लिया जाए कि कुछ आ, मतलब शुरू शुरू में तो नहीं किया, बाद में किया इस बच्चे ने, देखो आप ये की कीवर्ड है, ठीक है, AND gate, NAND gate, OR gate, not NOR gate, इस पर जो है इसने क्या है अंडरलाइन की है। नेक्स्ट अपन कुछ और क्वेश्चन देखें तो जैसे यहाँ पर जो है एक कीवर्ड है यूनिवर्सल गेट, इस पर इसने अंडरलाइन की हुई है। यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पर टू इक्वल अपोजिट चार्जेस, तो इक्वल और अपोजिट दो जो है एक कीवर्ड है इलेक्ट्रिक डायपोल के, तो कीवर्ड होते हैं, तो इन कीवर्ड्स पे जो है इसने क्या की है, अंडरलाइन की हुई है। उसके अलावा डायपोल एक्सिस के बारे में भी बता दिया इसने, मतलब डीप नॉलेज दिया जो भी क्वेश्चन था उसका, ठीक है, ओके। और इस तरह से यहाँ पर सारी चीज़ें की है, ठीक है। टोटल इस बच्चे ने जो पेजेस भरे हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, करीब करीब इसने जो है 37 या 38, हाँ 38 पेजेस भरे हैं पूरे, मतलब ये आधा अपन ले लें तो करीब करीब 38 पेजेस के आसपास इसने भरे हैं। काफ़ी ज़्यादा होते हैं, मतलब करीब करीब दो सप्लीमेंट्री कॉपीज़ लिए चार चार पेज की इसने, ओके। और जब भी हम कोई डेरिवेशन करते हैं और हमारा हमें आंसर आ जाता है या फिर मैथ्स में सॉल्यूशन करते हैं और हम आंसर आ जाता है, तो लास्ट में क्लोजिंग स्टेटमेंट लिखना बहुत ज़रूरी है। जैसे यहाँ पर एक डेरिवेशन था, ये आंसर आ चुका है, आंसर आने के बाद में ये क्लोजिंग स्टेटमेंट लिखा हुआ है, ठीक है, phi is the phase difference, okay. और भी मैं आप लोगों को बताता हूँ कहाँ पर जो है क्लोजिंग स्टेटमेंट हर जगह लिखा होता है, ओके। जैसे मान लिया जाए ये आंसर आ चुका है, जो फाइंड करने के लिए बोला था वो आ चुका है, ठीक है, जो फाइंड करने के लिए बोला था वो आ चुका है। और फिर उसके बाद में यहाँ पर closing statement, the direction of electric field, ठीक है, is from positive to negative, थोड़ा सा मतलब अपने हिसाब से बताना इसको, ठीक है। तो जितने ज़्यादा बच्चों आपके कंसेप्ट क्लियर रहेंगे उतना ज़्यादा जो है आप लोगों को जो है चांसेस बढ़ जाएंगे मार्क्स अच्छे आने के, है ना। तो कंसेप्ट क्लियर रखना बहुत ज़रूरी है। और इस बच्चे को सत्तर में से सत्तर आए हैं, उसका मैं आप लोगों को प्रूफ देता हूँ। देखो एक तो ये देखो, ये लिखा है ना, ये यहाँ पर एक्चुअल में ये यहाँ पर दिए थे मार्क्स, मैं बताता हूँ। देखो ये यहाँ पर मार्क्स दिए हुए थे, और जब अपन कुछ लिखते हैं तो पेज के पीछे छप जाता है कई बार, तो ऐसा कुछ यहाँ पर पेज के पीछे छपा हुआ है। तो यहाँ पर आप देखो इसको अगर मिरर इमेज में देखेंगे तो ये सात सेवन और ये ज़ीरो और ये सेवन और ये ज़ीरो, सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी, सत्तर में से सत्तर मार्क्स पूरे इस बच्चे को आए हैं। इन सब चीज़ों का बच्चों हमें ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। कोई भी डाउट हो आपका तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं आप लोगों का रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा, जो भी डाउट्स होंगे, ठीक है, तो वहाँ पर हम यहाँ पर मतलब रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। उसके अलावा जो है हमारा ऐप है वो डाउनलोड कर लीजिए, Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए और इसी तरह की अपडेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की और स्ट्रेटेजिक वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching for this video.